हेलो दोस्तों मैं सचनर अरोडा एक बर फिर से आप तभी लोगों का स्वागत करता हूँ अरोडा एजुकेटर के इस और फीशल यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे कैसे हैं आप सब सो उमीद करते हैं कि बहुत बढ़िया तरीके से मेंस की प्रिप्रेशन चल रही होगी आप सभी ने प्री क्लियर किया है उसके लिए कॉंग्रेशुलेशन गाइस अब बारी है मेंस की और हम उमीद करते हैं कि आप मेंस में भी अपना 100% देंगे और फाइनल सेलेक्शन को लेंगे आपके इस फाइनल सेलेक्शन को और भी आसान बनाने के लिए कम्प्यूटर सब्जेक्ट में 90% तक स्कोर करना जरूरी है means अगर हम बात करें out of 40 कोशन तो आपको 36 कोशन तक सही करने होंगे anyhow वो भी 7 से 8 मिनट के अंदर यानि बहुत तेजी के साथ आपको कोशन को पढ़ना है और सही आंसर को चूज करना है कई बार कैनिडेट्स जल्दी में वो कोशन जो उनको आते होते हैं वो आंसर जो उनको मालूम होते हैं उनका भी आंसर गलत दे देते हैं तो बस इस चीज से आपको बचना है एक्जाम ओरियंटेड आपको पढ़ना है और प्रैक्टिस करनी है उनकोशन की जो की वाकी में एक्जाम में देखे जाते हैं तो आईए आज के सफर की शुरुआत करते हैं 7 days 7 test के साथ 7 दिन लगतार हम लोग एक एक test देखेंगे और आज है इस test का day 1 जहां पर अगीन हम लोग देखने वाले हैं best 40 questions आप देखिएगा कि out of 40 आपने कितना score किया तो without further delay बिना किसी देरी के साथ फटा फट से बढ़ते हैं और discuss करते हैं questions पर साथी साथ हम आपको ये भी बता दे कि आप में से वो candidates जो चाहते हैं basic level से advanced level तक cover करना वो भी बहुत कम समय में क्योंकि ये पूरा course आपका 65 plus hours का है आप चाहें तो पूरे course को 5 दिन के अंदर ही complete कर सकते हैं आप यहाँ पर सबसे पहले PDF को पढ़ सकत हैं और जहाँ पर आपको problem लगे वहाँ पर आप videos को भी देख सकते हैं इस तरीके से आपको क्या होगा पूरे course को बहुत जल्दी end करने में मदद मिलेगी और एक confidence भी तो boost up होगा आपका कि हमने सब ही topics को एक बार पढ़ लिया है एक बार revise भी कर लिया है PDF की मदद से और व office हो गया word, excel, powerpoint, networking, email ये topics के विडियो भी देखेंगे तो बहुत beneficial होगा basic to advanced level पी इस course की validity है 12 months from the date of purchase complete यहाँ पर आपको recorded ये course इस समय मिलेगा बहतरीन तरीके से join करियेगा ताकि computer का level कितना भी tough क्यों ना हो आप maximum score कर पाएं join करने के लिए Aroda Educator application को install करियेगा फटा फट से PDF की मदद से revise करियेगा और जहाँ आपको requirement लगे वहाँ पर वीडियो को देख लीजेगा अगर कोई भी दिक्कत आपको लगे कुछ guidance की requirement हो कुछ पूछना चाहते हैं आप तो दिये गए नंबर पे WhatsApp करके भी आप पूछ सकत करें या फिर iOS की बात करें दोनों में ही ये application supported है किसी भी confusion के regarding दिये गए नंबर पे WhatsApp करके भी आप हमसे अपनी problem को share कर सकते हैं कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो पूछ सकते हैं चलिए गाइस फटा-फट से बात करते हैं आज के best 40 questions की exam का level बहुत improve हो चका है अब बह या तरीके के exam oriented questions को एक बर करते हैं पहला question आपके screen पे आ चुका है which shortcut key is used in MS Excel 365 to close the current workbook MS Excel 365 में वर्तमान कारिपुस्तिका यानि जो current workbook है उसको बंद करने के लिए किस shortcut key का प्रयोग करते हैं and the answer is control plus w current workbook को बंद करने के लिए control के साथ w प्रेस करते हैं that is the correct one next which function key is used in MS Excel 365 to edit a cell MS Excel से बहुत सारे question exam में देखने को मिलेंगी ये confirm है किसी cell को संपादित करने के लिए यानि किसी cell में editing करने के लिए कौन सी function key use की जाती है F1, F2, F3, F4 या F5 बिल्कुल सही correct answer होगा F2 function key की मदद से हम किसी भी MS Excel की cell में edit कर सकते हैं, बदलाव कर सकते हैं लेकिन F2 की मदद से अगर हम बाकी जगे पर बात करें तो इसका use किया जाता है To rename any file or folder, किसी भी file और folder को rename करने के लिए भी F2 key का ही use किया जाता है तो आपको सभी function keys याद होनी चाहिए कि F1 क्या करती है, F2 क्या करती है, F3 क्या करती है सारी function keys पर आपको command होना चाहिए Next, which shortcut key is used in MS Excel 365 to insert the current date MS Excel 365 में वर्तमान दिनांक डालने के लिए किस shortcut key copy करेंगे आप ऐसी कौन सी shortcut की है जिसकी मदद से current date को insert किया जाता है MS Excel में Very good and the correct answer is control plus semicolon यानि answer होगा option number 1 इसकी मदद से हम क्या करते हैं MS Excel में current date को insert करते हैं और अगर question में ये पूछा जाए कि MS Excel में current time को insert करने की shortcut key क्या होगी तो answer हो जाएगा control shift semicolon time के लिए control shift semicolon और current date को insert करने के लिए control के साथ semicolon Very good How many users can open the Excel file at the same time? कितने उपियोग करता एक ही समय में Excel file खोल सकते हैं? एक Excel file को खोलने के लिए एक ही समय में कितने users उसको open कर सकते हैं एक time period पर? 128 users, 512, 256 या 64 users या none of these Correct answer है, 256 users, 256 users, Excel की file को एक ही समय में access कर सकते हैं So the correct answer is 256 users Next, how to specify the cell range from A9 to A99 in Excel 365? MS Excel 365 में A9 से A99 तक cell range किसे कैसे निर्दिश्ट करें? हम जानते हैं कि cell range को हमेशा colon से indicate किया जाता है तो इसका मतलब A9 से लेकर A99 तक और इसके बीच में क्या लगेगा? colon लगेगा So the correct answer is option number 3 A9 colon A99 Very good, next Any computer that can access the server is called कोई भी computer जो server तक पहुँच सकता है उसे क्या कहा जाता है? हमने question में देखा server Server पर request कौन भेजता है? Client और ऐसे client को क्या बोलते हैं? Web client So the correct answer is Web client Any computer that can access the server is called वो जो server को access करता है उसे क्या बोलते हैं? Client बोलते हैं या फिर Web client बोलते हैं तो client हमेशा request करता है और server हमेशा response देता है तो इसका मतलब अगर मैं कुछ Google पर भून रहा हूं तो मैं क्या हो गया? Client और server क्या हो गया? जो हमें response दे रहा है यानि Google एक server है Clear है? Very good A service that allows a user to login into another computer somewhere on the internet वह सेवा जो उपियोग करता को internet पर कहीं अन्ने computer में login करने के अनुमती देते हैं उसे क्या बोलते हैं? हमने यहाँ पर question में देखा login करना remote computer को कहीं दूसरी जगे पर computer है उसको login करना है उसको operate करना है और हम जानते हैं remote के case में login के case में जो protocol काम करती है वो है telnet protocol तो यहाँ पर answer क्या होगा? guys telnet is the correct answer telnet protocol की मदद से हम एक जगे पर बैठ कर किसी दूसरे के computer को access कर सकते हैं किसी दूसरे के computer को ठीक कर सकते हैं या किसी दूसरे के computer को operate कर सकते हैं that is with the help of telnet जैसे ME admin team viewer जैसे बहुत सारे softwares हैं जो telnet protocol का use करते हैं very good dash is a battery powered memory chip that effortlessly hold the initialization data अब आपको ऐसे question में घबराना नहीं है आपने सिर्फ देखना है क्या battery और computer में battery जहां पर लगी होती है उस जगे को क्या बोलते हैं याद करिए battery मतलब जहां से date और time ऑपरेट किया जाता है बिल्कुल सही आपने समझा that is called CMOS complementary metal oxide semiconductor ये बैटरी ही तो होती है तो correct answer क्या होगा guys battery के case में CMOS is the correct answer dash एक battery 40 memory chip है जो अरंभिक data को सहजते सहजता से रखती है हना तो data को संभाल कर रखने के लिए synchronize करने के लिए date और time को computer की memory पर दिखाने के लिए किसका use किया जाता है CMOS बैटरी का और इसकी full form भी कई बार exam में पूछी जाती है तो ये भी याद रखने की requirement है complementary metal oxide semi conductor clear है बहुत बढ़िया next dash is the act of disguising a communication from an unknown source as being from a known trusted source dash किसी अग्यात source से संचार को ग्यात विश्वसनी source से छिपाने का कारे कह रहा है कि आपके source को छुपाया जा रहा है ऐसा act जहां पर आपको क्या किया जा रहा है एक unknown source तक ले कर जाया जा रहा है उसे क्या बोलते हैं जैसे आपको open करनी थी एक website लेकिन उसकी जगे पर कोई दूसरी website open हो गई आपके पस गलत link दे दिया गया और इस तरीके के एक्ट को क्या कहते हैं फिशिंग स्पूफिंग फार्मिंग स्निफिंग या स्मिशिंग करेक्ट आंसर है स्पूफिंग कभी भी कोशन में गलत source की बात की जाए या फिर आपको redirect करने की बात की जाए गलत तरीके से तो इन सभी जगे पर आंसर क्या बनेगा स्पूफिंग बनेगा IP address को hide करने के तरीके को भी स्पूफिंग बोला जाता है तो अगर आपको question में IP address को hide करने की बात की जाए DNS यानि domain name server को hide करने की बात की जाए या फिर ये question मिले तो इन सभी cases में answer क्या होगा spoofing होगा very good pick the incorrect statement about the MAC address MAC address के बारे में इन में से कौन सा statement invalid है यानि गलत है बताईए पढ़िए इसको MAC address is a 12 digit number क्या MAC address 12 digit का number है बिल्कुल सही MAC address hexadecimal format में होता है आप जानते है कि MAC address और IPV6 address ये hexadecimal format में होगा ये भी correct है MAC address belongs to physical layer क्या MAC address physical layer पे काम करता है बिल्कुल नहीं क्योंकि MAC address काम करता है data link layer पे जो कि OSI model की second layer होती है तो गलत statement हमें मिल चुका है that is option number 3 option 4 देख लेते हैं MAC address 48 bit का होता है सही है MAC address NIC card में embedded होता है NIC card के उपर लिखा होता है ये भी सही है MAC address network interface card के उपर ही तो लिखा होता है तो ये statement भी correct है और उस पर हम command लिखते हैं उस screen को क्या बोलते हैं very good that is called command prompt CMD से open इसको किया जाता है और answer क्या है guys command prompt यानि option number 4 is the right one next the powerpoint view that displays only text title and bullet is called वह powerpoint view जो केवल text यानि शीर्शक और bullet परदर्शित करता है वह है वह क्या है जल्दी से बताईए हम लोग जानते हैं कि powerpoint में total number of views कितने है 8, 5 और plus 3 जिसमें से अगर बात की जाए title और bullet की तो answer क्या होगा outline view is the correct answer for title and bullet अगर कभी भी question में title और bullet की बात की जाएगी तो answer क्या होगा outline view is the correct one और ये question IBPS का famous question है आता जरूर है ये question next 1TB per second is equal to dash BPS 1TB प्रति सेकेंड कितने bytes प्रति सेकेंड के बराबर है 2 to the power 40 2 to the power 10 2 की power 20 ये 2 की पावर 30 बीपीएस याद रखिएगा 1TB 2 की पावर 40 बीपीएस के बराबर होता है TB का मतलब होता है 40 so the correct answer is 2 to the power 40 bit per second या bytes per second next dash is a high speed device अच्छा एक question और bit और byte में क्या difference वैसे तो bit को small b से दर्शाया जाता है और capital B को bytes से शो किया जाता है अनव वैसे अगर यहाँ पर हम देखें तो BPS में capital B होना चाहिए क्योंकि यहाँ पर byte की बात हो रही है और हमेशा capital B को bytes से शो किया जाता है और small b से bit को शो किया जाता है क्योंकि यहाँ पर इसकी full form already दी हुई थी bytes per second इसलिए यहाँ पर इसको छोटे से दर्शा दिया गया है BPS लिख दिया गया है in short next dash is a high speed device used in CPU that is utilized to store data temporarily during processing very very important question dash CPU में उपयोग किया जाने वाला एक उच गतियोग करण है जिसका उपयोग प्रसंस्करण के दोरान आस्थाई रूप से data संग्रहित करने के लिए किया जाता है क्या होगा answer हमने question में देखना है high speed आगे हमने पढ़ा लिखा हुआ था temporary data high speed का मतलब सबसे ज़्यादा ऐसी कौन सी memory है जिसकी speed सबसे ज़्यादा तेज है तो answer है register register के बाद cache तो इसका मतलब सबसे पहले हमें ढूंडना है register मिल गया लगा दीजी क्या register temporary memory है बिलकुल register हो cache हो या RAM हो ये सभी आपकी temporary memories है so the correct answer is high speed device या high speed memory जो की CPU के अंदर है जिसका इस्तमाल CPU करता है that is called register अगर मैं आपसे पूछू कि register किस से मिलके बना होता है register is the combination of what तो क्या आपको पता है बिलकुल आपको पता है आपने पढ़ा होगा कि register flip-flop का combination होता है register is the collection या combination of flip-flop very good next question which of the following keyboard shortcut represent the start menu in the Windows operating system निम्न लिख्यत में से कौन सा keyboard shortcut Windows operating system में start menu को का प्रतेनिद्द करता है तो start menu के लिए कि shortcut की का यूज करेंगे control plus escape control escape की मदद से जो start menu है वो appear हो जाएगी याद रखेगा ये भी बहुत बार question पूछा गया है ये question ऐसे भी पूछते हैं कि control escape की मदद से क्या होगा control escape की मदद से Windows operating system की start menu open हो जाएगी है ना तो ये इसका answer हो जाएगा तो दोनों तरफ से आपको याद रखना होगा next which of the following task is not performed by a computer CPU निम्न लिखित में से कौन सा कार computer के CPU द्वारा नहीं किया जाता है fetching the instruction instruction interpretation storing data permanently data processing या all of these हम जानते हैं कि CPU data को fetch भी करता है instruction को interpret भी करता है store भी करता है data को लेकिन temporary basis पर permanent नहीं क्योंकि CPU के अंदर होता है register जो data को temporary store करता है तो इसका मतलब तीसरा statement गलत हो गया यहाँ पर data को process करने के लिए CPU बिलकुल process करता है क्योंकि CPU क्या है central processing unit है बस यहाँ पर होना क्या चाहिए था storing data temporarily तो सही हो जाता लेकिन CPU के अंदर data को permanent तरीके से store किया ही नहीं जा सकता क्योंकि permanent data को store करने के लिए hard disk में करेंगे pen drive में करेंगे CD या DVD में करेंगे या SSD solid state drive में करेंगे कहीं हम लोग CPU में थोड़ी ना करेंगे permanent store getting very good the process used to remove magnetism from a CRT computer monitor is called cathode rate tube पहले जमाने में जो monitors आते थे वो CRT monitor हुआ करते थे याना बड़े-बड़े monitors तो कह रहा है cathode rate tube computer monitor से चुम्ब कत्म को हटाने के लिए उपयोग किया जाने वाली प्रक्रिया को क्या कहा जाता है जहां पर हम CRT monitor में magnetism को remove करते हैं इसे क्या बोलते हैं deworm, dope, degasus, bounce या all of these correct answer है degas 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 that is degas so the correct answer is this process is called degas याद रखेगा यह question भी बहुत important है CRT monitors में से magnetism को remove करना इस process को क्या बोलते हैं degasus बोलते हैं next which file type has the file extension bat किस file प्रकार में जो file extension है वो bat है adobe photoshop web page image map macintosh binhex pc batch file या none of these bat का मतलब होता है batch file जिससे operating system run होता है उनको बोलते हैं batch file तो answer क्या होगा guys personal computer batch file pc का मतलब प्रेंका चोपडा तो होगा नहीं क्या होगा personal computer batch file next dash attack is an attempt by a cyber criminal to flood a server with traffic to overwhelm its infrastructure अब पूरे question में हमें एक चीज मिली क्या यह cyber criminal द्वारा किया जाने वाला एक attack है जहांपर server को flood किया जाता है तो ऐसा attack जहांपर server में बहुत जादा request भीजी जाती है उसे क्या बोलते हैं बताई dash हमला एक cyber अपराधी द्वारा server के बुनियादी धाचे को प्रभावित करने के लिए traffic से पाड़ लाने का एक प्रयास है that is called over flooding करना this is called ddos distributed denial of service यानि answer होगा option number 4 ये ddos होता क्या है जैसे अगर मुझे server hack करना है तो मैं क्या करूँगा मैं robot की मदद से उस पर बहुत जादा request डालूँगा बहुत जादा उसे request करूँगा बहुत जादा request करने की वज़े से क्या होगा वो server hang हो जाएग और अपनी services को त्याग देगा अपनी services को छोड़ देगा और फिर हम क्या करेंगे फिर as a hacker उस server को hack कर लेगा जोकी automatically shut down हो चुका है जोकी अपनी services को रोक चुका है उसको hack करना काफी असान हो जाता है this type of attack is called distributed denial of service और याद रखेएगा next how many placeholder given in powerpoint slide by default powerpoint slide में by default रूप से कितने placeholder दिये गए तो जब आप powerpoint की file को open करते हैं तो वहाँ आपको placeholder देखने को मिलते हैं जिसमें आप title या text लिखते हैं that is called the placeholder और by default आपको powerpoint में दो placeholder देखने को मिलते हैं so the correct answer is to placeholder next bitcoin uses which technology bitcoin किस तरीके की technique का इस्तवाल करता है किस तरीके की technology का यूज़ करता है bitcoin क्या है एक cryptocurrency है और cryptocurrency में जो technology use होई है that is called blockchain क्या होगा answer that is called blockchain यह blockchain क्या होता है blockchain एक ऐसी technology है जिसके तरू जितनी भी आपकी digital currencies है जितनी भी crypto currencies है उनको operate किया जाता है उनको mining की जाती है उनको store किया जाता है उनको process किया जाता है with the help of blockchain technology next which of the following is not a valid function in MS Excel 365 very very important question निम्न लिखित में से कौन सा MS Excel 365 में मान ये function नहीं कौन सा invalid function है some, count, subtract count a none of these हम जानते हैं some function भी है numbers को count करने के लिए count function subtract कोई function नहीं होता जबकि count a की मदद से हम कुछ भी count कर सकते हैं cell में तो subtract हो जाएगा invalid, बाकी सब है valid, तो subtract करने के लिए हम किसका use करते हैं minus symbol का तो जिस दो value को हम subtract करना होता है उन दोनों को हम select करते हैं और बीच में minus का sign लगाते हैं for the subtraction purpose next Each table appears as a spreadsheet grid is called प्रतेक तालिक का एक spreadsheet grid के रूप में दिखाई देती है उसे क्या कहा जाता है जो table होती है वो rows and columns के combination में होती है और उस particular table को क्या कहा जाता है जो कि rows and columns यानि spreadsheet के format में grid को represent करती है record, data sheet, queries, table या all of these question में पूछ रहा है spreadsheet तो answer क्या होगा data sheet is the correct one ऐसी sheet को data sheet के नाम से जानते है next what is the output of ms excel function ceiling 40,3 ms excel function का output क्या होगा अगर दिया हुआ है equals to ceiling 40,3 अपने आप करी और मुझे बताईए किस question का answer क्या होगा हम जानते हैं कि 3 की table पढ़नी है और ये table तब तक पढ़ेंगे जब तक 40 से greater value ना आ जाए या 40 के बराबर क्यों ना आ जाए तो ceiling का मतलब greater than और floor का मतलब less than तो 3 की table आपने पढ़ना शुरू किया तो आपको मिला 3 multiplied by 13 that is 39 जो की 40 से कम है और 3 को 14 से multiply किया तो मिला 42 जो की 40 से जादा है और ceiling में हमेशा जादा वाली value ही आती है तो इसका मतलब इसका answer क्या आएगा 42 होगा correct answer लेकिन अगर यहीं पर floor दिया होता floor 40,3 तो answer क्या आता 39 क्योंकि floor के case में हमेशा कम वाली value और ceiling के case में हमेशा जादा वाली value को लेते हैं और table किसका पढ़ते हैं जो कॉमा के बाद में होता है तो 3 का table पढ़ेंगे 40 से जादा होना चाहिए that will be the answer और fully divisible भी होना चाहिए तो 3 के table में fully divisible 40 से जादा क्या होगा 42 that will be the right one very good the default alignment of data in MS Excel 365 is MS Excel 365 में data का by default सन रेखन क्या है alignment क्या है तो Excel में text है वो किस तरफ होता है और जो numbers है वो किस तरफ होते है text left aligned numbers right aligned text right aligned numbers left aligned both text and numbers are left aligned या both text and numbers are right aligned या none of these या आता है बताएंगे नहीं क्या होगा correct answer बिलकुल सही Excel में text left aligned होता है और numbers हमेशा right aligned होते हैं तो correct answer होगा option number one text is always the left aligned and numbers are always the right aligned next how columns are named in MS Excel 365 MS Excel 365 में column का नाम कैसे रखा जाता है alphabetically numerically alphanumerically special characters या all of these बिलकुल आपको यहां पर यह याद रखना है कि अगर हम बात करेंगे MS Excel की तो columns को हमेशा alphabetical manner में ही रखा जाता है ABCD यानि alphabets में रखते हैं तो MS Excel में columns को alphabets और rows की बात करें तो numbers रोस में हमेशा क्या होते हैं numbers होते हैं और columns में हमेशा क्या होगा alphabet यानि ABCD से represent करते हैं very good next question which one of the following is a date and time function in Excel 365 Excel 365 में निम्न लिखित में से कौन सा दिनांक और समें function है find, mode, now, mid या none of these क्या होगा जरा सोच के मुझे बताईए कि अगर हम Excel 365 की बात करें तो date और time के लिए किसका use करते हैं and the correct answer is now function for the date and time हना इस चीज़ को जरूर याद रखिएगा कि Excel 365 की बात करें या Excel की किसी भी version की बात करें date और time के लिए हमेशा जिस function का use करते हैं that is now function next which of the following protocol is used to download email from the email server email server से email download करने के लिए निमने लिखित में से किस protocol copy किया जाता है हम लोग जानते हैं email के case में mail को send करने के लिए SMTP का use करते हैं mail को receive करने के लिए POP3 और किसका use करते हैं IMAP का internet message access protocol लेकिन जब भी बात server की होगी इस case में हमेशा अंसर POP3 होगा यानि post office protocol version 3 is the correct answer तो email server से email को download करने के लिए निमने लिखित में से case protocol का use करते हैं that is called POP3 post office protocol version 3 MIME क्या है multipurpose internet mail extension है जिसकी मदद से कोई भी file को हम क्या करते हैं send कर सकते हैं जैसे हमें कोई video file send करनी है कोई image send करनी है कोई song send करना है तो इसके लिए MIME protocol का use किया जाता है next in this type of topology each node is simply connected to its right and left side nodes इस प्रकार की topology में प्रतेक node बस अपने दायों और बाये तरफ के nodes से जुड़े होते हैं बस topology star topology ring mesh या hybrid बिल्कुल सही अगर हम बात करें ऐसी कौन सी topology है जिसमें हर एक computer node का मतलब computer connect होता है right और left side से the correct answer is ring topology जहां पर message को token के format में transfer किया जाता है और आप देख सकते हैं कि हर एक computer के right और left side एक computer connected है एक node connected है that is called ring topology guides next if you press dash and dash several times then you can continuously switch tabs in your browser यदि आप dash को कई बार दबाते हैं तो आप अपने browser में लगातार tabs switch कर सकते हैं browser में tab को switch करने की shortcut की क्या होती है यही आप से पूछ रहा है और आपको पता होना चाहिए कि सभी browsers में tab में switch करना की shortcut की है control plus tab इसकी मदद से आप अलग-अलग tabs में switch कर सकते हैं जबकि खुली हुई applications में switch करने के लिए alt plus tab का use होता है अगर कई सारे applications पर आप काम कर रहे हैं जैसे एक browser open है आपके computer में कई सारे browsers open है या उसके सासत कई सारी अलग-अलग applications open ms word, ms excel, ms powerpoint या browser इन सब की बीच में अगर आपको switch करना है तो आप alt plus tab करेंगे और सिर्फ ब्राउजर के tabs के बीच में switch करना है तो control plus tab करेंगे next which one is the default world processor for Microsoft Windows Microsoft Windows के लिए default world processor कौन सा है बहुत ही प्यारा question और बहुत असान question ms word, ms paint, wordpad, notepad या none of these very good guys अगर हम बात करें by default word processor की तो यह हमें मिलता है wordpad यह by default है यानि अगर आप windows operating system install करते हैं तो आपको wordpad तो वहाँ पर free of cost मिलेगा जबकि ms word अलग से install करने की requirement होती है समझ में आ गया तो यह paid है ms word जबकि wordpad पूरे तरीके से by default भी है और free भी है next an ipv4 address consists of two pipe, dash pipe and dash pipe ipv4 पते में दो भाग होते हैं पहला भाग और दूसरे भाग का नम बताईए कितना आसान question है और कई बार पूछा गया है हम जानते हैं ipv4 address 32 bit का होता है 32 bit का होता है और ipv6 address 128 bit का होता है ipv4 address जिसमें total number of dots कितने होते हैं 3 dots जैसे 192.168.224 इस तरीके से आपका complete address होता है 3 dot होंगी 4 octet होंगी आपकी तो यहाँ पर आपको बताना है कि ipv4 address में 2 pipe कौन से होते हैं network और host यानि पहले में होगा network और दूसरे में होगा host next which of these waves is most commonly used by wireless mouse to communicate इन में से किस तरंग का उपयोग wireless mouse द्वारा संचार करने के लिए सबसे अधिक किया जाता है wireless mouse की बात करें wireless keyboard की बात करें remote की बात करें इनसे निकलने वाली जो waves होती है that is called infrared waves तो आंसर क्या होगा wireless के case में remote के case में जो waves निकलती है that is called short distance waves or you can say infrared waves next what is the by default font style in MS Word 365 MS Word 365 में by default font style क्या होगा अब ये बताइए कि MS Word में font style होते हैं वो कितने होते हैं तो आंसर है regular, italic, bold और bold italic चार तरीके के font style होते हैं MS Word में जिसमें by default होता है regular तो correct answer होगा regular is the by default one लेकिन अगर आपसे ये पूछें कि regular italic, bold या bold italic क्या हैं तो आप कहेंगे ये font style हैं कितने font style होते हैं तो आप कहेंगे चार तरीके के font style होते हैं तो सब कुछ याद रखेगा इसके लिए next in MS PowerPoint 365 which shortcut key is used to show or hide the grid MS PowerPoint 365 में grid lines को दिखाने या छिपाने के लिए कौन सी shortcut key का use होता है तो हम आपको कई बार बता चुके हैं कि PowerPoint में grid lines को sure hide करने के लिए shift plus F9 का use होता है तो shift plus F9 shortcut key is used to show the grid lines and to hide the grid line next the open source software version of Netescape Netescape कंपनी का जो open source software संसकरण है वो कौन सा है या open source browser का नाम बताईए जो Netescape दोरा develop किया गया है and the correct answer is Mozilla Firefox is the open source browser और the open source software तो यह पहला ऐसा browser था जो free of cost था और जिसमें editing भी possible है उसी को तो बोलते हैं open source तो correct answer होगा Mozilla Firefox next Dash is a small application designed to run within another application Dash एक छोटा application है जिसे अन अप्लिकेशन के भीतर चलाने के लिए design किया गया है script, web page, OLE, applet या none of these छोटे छोटे अप्लिकेशन जिनको Java programming की मदद से develop किया जाता है smallest applications होते हैं जिने दूसरे applications के अंदर run किया जाता है उन्हें applet के नाम से जानते हैं तो Facebook और WhatsApp क्या है एक application और उसके अंदर आपने छोटी छोटी आप्लिकेशन जिनको applet बोलते हैं जिने Java में से develop किया जाता है जिने Java programming language की मदद से develop किया जाता है that is called applet next 3 bit binary number can be represented by 3 bit binary संख्याओं को किसके द्वारा दर्शाय जा सकता है binary numbers, decimal numbers, hexadecimal number, octal number या none of these 3 bit का मतलब क्या है 3 bit का मतलब 1 का double 2, 2 का double 4 यानि 1 plus 2 plus 4 कितना आएगा? 7 7 किसकी range है? तो 0 से 7 range होती है octal number की तो correct answer यहाँ पर क्या होगा guys? that is octal number system या आप ये भी कह सकते हैं 3 bit का मतलब होता है 2 की power 0, 2 की power 1, और 2 की power 2 तो 2 की power 0, plus 2 की power 1, plus 2 की power 2 इनको जोडने पर मिलता है क्या? 7 और 7 किसकी range में आता है? octal number जिसका base होता है 8 और इसकी range होती है 0 to 7 तो इसलिए हम इसको क्या बोलेंगे guys? 3 bit binary number can be represented by octal number very good which among the following keyboard shortcut is used to bookmark the current web page on the web browser web browser पर वरतमान page को bookmark करने के लिए निमन मेंसे किस keyboard shortcut को प्योग किया जाता है तो अगर हमें किसी website को या किसी webpage को bookmark करना है या favorites करना है तो इसके लिए हम control D की help लेते हैं control D shortcut key का use करते हैं next the keyboard shortcut to restart your computer is अपने आपकी अपने computer को restart करने के लिए किस shortcut key का use किया जाता है keyboard की वो shortcut key क्या है जिसकी मदद से आप system को restart करते हैं या warm booting करते हैं restart करने का मतलब warm booting and the answer is control, alt or delete यानि restart करने के लिए हम क्या करते हैं guys control, alt or delete का use करते हैं that is also called three finger key इसे three finger keys के नाम से भी जानते हैं तो ये रहे आपके best 40 questions आज के session में out of 40 आपने कितना score किया comment करके जरूर बताईएगा साथी साथ ये रहा आपका question of the day जो आपको comment box में comment करके बताना है बहुत favorite question है IBPS का अक्सर पूछा जाता है exam में what is the size of sector on a hard disk hard disk पर sector का कर क्या होता है हम जानते हैं जो computer की hard disk होती है वो track और sector में divided होती है data जहां पर store होता है वो भी sector होता है तो sector का जो size है वो कितना होगा 512K, 512K, 1K, 512 bytes, 4K या none of these बताईएगा फटाफट comment box में अगर आपको पता है तो इसका answer मैं दूँगा आपको next session में यानि day 2 में तो कैसा लगा आपको ये session एक बार लाइक करके बताईएगा कितना score आपने किया comment करके मुझे जरूर बताईएगा और अगर चैनल पर नए हो तो computer के लिए subscribe जरूर करिएगा साथी साथ अगर आप computer को basic से advanced level तक topic wise पढ़ना चाते हैं topic wise concept topic wise mcqs along with the mock test along with the pdf files तो आप join कर सकते हैं इस best course को इस best course से जुड़ने के लिए अरोडा educator application को install करिएगा किसी भी confusion के regarding दिये गए number पे whatsapp भी कर सकते हैं तो आज के लिए बस इतना ही बहुत जल्द मिलेंगे next session के साथ till then bye bye and take care guys thank you very much